हलो दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर विजेश दोस्तों टाइप 6 का सम सॉल करने जा रहे हैं जिसमें से पहला सम है यह और यह एक्चुली टाइप 6 कहता क्या है सबसे पहले आपको नियूमरेटर को किस फॉर्म में लिखना है यह देखें जिए प्लस फॉर्म को आपको याद रखना है इस फॉर्म में करना होता है क्यों इस फॉर्म को लगा जाता है mostly mostly क्या होता है कि आपका उपर का जो index होगा ठीक है उपर numerator का इंडेक्स होगा ना वो इससे कम होगा ठीक है ऐसे case में आप ये वाला type लगा सकते हो आई solve करते हैं इसको सबसे पहले आप numerator को 3x plus 4 numerator को इस फॉर्म में लिखोगे a into derivative of denominator what is derivative of denominator it is 2x plus 6 plus b ठीक है इस फॉर्म में लिखा आप solve करें राइट है तो जाएगा 2ax plus 6a plus b ठीक है सो अच्छा ये क्या था 3x plus 4 equal to ठीक है अभी आप coefficient of x को compare करोगे और constant को compare करोगे coefficient of x क्या है 2a equal to 3 ये आपका comparison हो गया coefficient of x का ठीक है आप constant क्या देखोगे 6a plus b equal to 4 ठीक है आपका a का value क्या आगया 3 by 2 और इसका value क्या हो जाएगा इसमें से b का value निकलेगा क्या हो जाएगा वो 6 into 3 by 2 plus b equal to 4 अब आप इसको solve करेंगे 2 3s are 6 तो होगा क्या 9 plus b equal to 4 and this will give me b as minus 5 so अब आप numerator के जगह पर ये पूरा पूरा ऐसा लिख दोगे जहां a और b का value अब आपको पता है तो आपका अब i क्या हो जाएगा integration of what is numerator numerator is a into what is a a is 3 by 2 into 2x plus 6 plus b ठीक है तो plus b मतलब यह minus 5 ना तो लिख जेतने वासे आपको अब minus 5 bracket में लिख दिया ठीक है अपन denominator of x square plus 6x plus 5 dx अब split कर दो numerator बिसिकली denominator को split कर देना है तो इक्या हो जाएगा equal to integration of 3 by 2 2x plus 6 upon x square plus 6x plus 5 dx minus integration of 5 upon x square plus 6x plus 5 dx ठीक है अब इसको क्या लिखेंगा मैं इसको लिखेंगा i1 plus i2 यह आपका i1 हो जाएगा यह वाल i2 हो जाएगा अब individually हम solve करेंगे i1 i2 आपका i1 क्या हो जाएगा i1 हो जाएगा integration of 3 by 2 2x plus 6 upon x square plus 6x plus 5 dx दोसे इसमें ना आपको बताना चाहूंगा मैं कि आप observe करो कि denominator का derivative जो है वो numerator ठीक है so इसको direct करते हैं हम लोग but direct करने के पहले मैं आपको थोड़ा बता देता हूं ताकि आपको आगे के मेरे जो sum समेच जो इसमें direct करूंगा उसमें कम से कम आपके connectivity बना सको तो इसमें होता गया है कि आप इसको t लेते हो कि होता है तो टी लेगे एक स्क्वेर प्लस 6 एक्स प्लस 5 ठीक है इसको differentiate करोगे क्या हो जाएगा 2 एक्स प्लस 6 दी एक्स बरावड जो 2x प्लस 6 होता है ने पूरा को प्लस इसको आप dt लिखोगी और नीचे t हो जाएगा आपका i1 क्या हो जाएगा i1 हो जाएगा आपका 3 by 2 dt by t इसका हो जाता है 3 by 2 log of t इसका मतलब हो जाता है 3 by 2 log of x2 plus 6x plus 5 आपका i1 हो जाएगा 3 upon 2 log of x2 plus 6x plus 5 plus c ठीक है प्लस c1 लिख देंगे c1 अब दूसरा क्या है i2 what is i2 i2 is your integration of 5 upon x2 plus 6x plus 5 dx इसमें कैसे करते है इसमें आप जो आपका डिनॉमिनेटर है ना 6x plus 5 इसको completing square में 3rd के सापसे लिखना है जैसे x2 plus 6x plus 3rd term plus 5 minus 3rd term चीक है तो आपका 3rd term क्या होता है 3rd term is half into coefficient of x the whole square ठीक है यह हो जाएगा half into what is coefficient of x it is 6 the whole square ठीक है तो यह 3 का square हो जाएगा तो यह हो जाएगा 9 तो आप उसी तरीके से i2 में डाल दो यह जाएगा 5 integration of 1 upon x2 plus 6x plus 9 plus 5 minus 9 और यह हो जाएगा आपका dx finally आपका i2 हो जाएगा यह जाएगा 5 integration of 1 upon x2 plus 6x plus 9 मतलब x plus 3 the whole square ठीक है 5 minus 9 is minus 4 उसको लुखंगा minus 2 का square dx I hope यह समझ रहा आपको किया हुआ ऐसा टाइप का सम्हामने यह किस फॉर्म में है 1 upon integration of 1 upon x2 minus a square dx इसका क्या है formula it is 1 upon 2a log of x minus a upon x plus a plus c so आपका i2 हो जाएगा 1 upon 2 into a what is a 2 ठीक है log of x minus a what is x minus a it is x plus 3 minus 2 upon x plus a मतलब x plus 3 plus 2 और यह प्लस यहाँ पर c2 लिखेंगे हम लों ठीक है यह हो जाएगा 1 upon 4 log of x plus 1 upon x plus 5 plus c2 यह x plus 5 यह सब्सका गरवड हो रहा है मेरा जो मेरा pen है न टाइप का उसका गरवड हो रहा है यह तो उसके लिए sorry यह हो जाएगा x plus 1 upon x plus 5 plus c2 यह हो जाएगा finally आपका क्या हो जाएगा 1 upon 1 upon 4 log of x plus 1 upon x plus 5 plus c2 आपका i क्या हो जाएगा i will be i1 plus i2 आपका i1 क्या है 3 by 2 log of x square plus 6x plus 5 plus i2 what is i2 i2 is 1 upon 4 log of x plus 1 upon x plus 5 plus c1 plus c2 आपका क्या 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 हो है c1 plus c2 equal to c लिलो so आप इस आपको final answer क्या हो जाएगा this plus 1 upon 4 log of x plus 1 upon x plus 5 plus c और एक चीज़ हम भूल गए यहाँ पे 5 था 5 लिखना हम भूल गए यहाँ पर एक्चुली 1 निया आएगा 5 आएगा 5 ठीक है अम यहाँ पर बार बार फाइव लिखना भूल गए था अक्चुली क्या हो जागा मालू में यह वन नहीं आएगा यह 5 आएगा 5 upon 4 log of x plus 1 upon x plus 5 और यहाँ पर प्लस C हो जाएगा यहाँ जगह नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर छोड़ रहा हूँ I hope मेरा वीडियो आपको समझ में आया होगा मैंने क्या समझाने कोशिश की ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में जहां पर हम सेकेंड सम करेंगे टाइप 6 का तो तब सख्याल रखिए और थैंक्स लोट फॉर वाचिंग लेकिन हाँ सब्सक्राइब करेंगा मेरा चैनल लाइक करेंगा और शायर करेंगा मेरा वीडियो दूस्तों के साथ ठीक है थैंक्स लोट फॉर वाचिंग बावाई